हेलो गाइस, आपके अपने चैनल पोल के लोल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम प्रथम विश्व युद्ध के बारे में बात करेंगे। इसमें हम पांच टॉपिक की बात करेंगे। सबसे पहले प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था, दूसरा प्रथम विश्व युद्ध किन किन देशों के बीच में हुआ था, तीसरा प्रथम विश्व युद्ध होने के आखिर क्या कारण थे, चौथा प्रथम विश्व युद्ध में भारत की क्या स्थिति रही, पांचवा प्रथम विश्व युद्ध में परिणाम क्या हुए। तो आइए अब हम टॉपिक की शुरुआत करते हैं। मेरा नाम है govind और आप देख रहे हैं पोल का लोल। सबसे पहला प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ? मानव जाति के इतिहास में प्रथम विश्व युद्ध अपनी तरह ही अकेला युद्ध था। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 28 जुलाई 1914 को हुई और 11 नवंबर 1918 तक चली। यह पहला संपूर्ण युद्ध था जिसमें भाग लेने वाले सभी देशों ने सारे संसाधन जुटाए गए थे। यही पहला ऐसा युद्ध था जिसमें हवाई जहाज़ों, टैंकों, पनडुब्बियों और विषैली गैसों का भी प्रयोग किया गया था। यह युद्ध पूरा चार वर्षों तक चला था। आइए अब हम किन किन देशों के बीच यह युद्ध हुआ इसके बारे में जानते हैं। प्रथम विश्व युद्ध मित्र राष्ट्र तथा केंद्रीय राष्ट्रों के बीच छिड़ा हुआ था। मित्र राष्ट्र की अगुवाई इंग्लैंड, फ्रांस, इटली, रूस, जापान, चीन, ग्रीस तथा संयुक्त राज्य अमेरिका और अन्य देश भी सम्मिलित थे। अब हम केंद्रीय राष्ट्रों की बात करते हैं। केंद्रीय राष्ट्र में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी, ओटोमन साम्राज्य तथा बल्गेरिया सम्मिलित थे। बोल्शेविक क्रांति 1917 की लड़ाई में अपनी सेनाओं की पराजय के बाद रूस ने मित्र राष्ट्रों का साथ छोड़ दिया, लेकिन अप्रैल 1917 में संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा मित्र राष्ट्र में आ जाने से मित्र राष्ट्रों का पलड़ा भारी रहा। लेकिन कुछ देश ऐसे भी थे जो प्रथम विश्व युद्ध से अपनी दूरी बनाए रखे। उनमें से सबसे पहला उत्तरी अमेरिका, दूसरा ध्रुवीय महासागरों के कुछ देश और बाकी सभी देशों ने प्रथम विश्व युद्ध में हिस्सा लिया था। कुल 35 देश इस युद्ध में सम्मिलित हुए थे। अब हम बात करेंगे कि क्या कारण थे जब प्रथम विश्व युद्ध उत्पन्न हुआ। सबसे पहला कारण था सभी राष्ट्र अपना सैन्यवाद और सशक्तिकरण बढ़ाना चाहते थे। सभी राष्ट्र अपनी सैनिक शक्ति तथा अपना सैन्यवाद भी बढ़ाना चाहते थे तथा हथियारों की होड़ में भी लगे हुए थे, जिनके कारण प्रथम विश्व युद्ध की उत्पत्ति हुई। दूसरा कारण अंतर्राष्ट्रीय शांति कायम करने वाली संस्थाओं का अभाव होना, यह एक मुख्य कारण है, क्योंकि शक्ति संतुलन करने के लिए कोई नहीं था तथा शक्ति नियोजन करने के लिए कोई नहीं था, जिसके कारण यह हुआ। तीसरा साम्राज्यवाद का होना। उस समय विस्तार की नीति पर अधिक बल था। इस समय जितने भी पश्चिमी यूरोप के देश थे वह अफ्रीका व एशिया में अपना दबदबा कायम रखना चाहते थे।
चौथा, राष्ट्रीय भावनाओं का विकास करने वाली सोच, क्योंकि इस वक्त देश की भक्ति की भावना ने पूरे यूरोप में कब्जे में ले लिया, क्योंकि उन्हें यह लगने लग गया था कि कोई देश लड़ाई करके ही महान बनता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, कोई देश लड़ाई करके महान नहीं बनता है, अपनी सोच से महान बनता है, अपने विकास के कार्यों से महान बनता है। पांचवा, समाचार पत्र व प्रचार साधनों द्वारा गलत प्रचार। प्रथम विश्व युद्ध के पहले एक पोस्टर बना था जिसमें कई देश एक दूसरे के पीछे प्रहार करते नजर आए। इसमें साइबेरिया को छोटे बच्चे के रूप में दिखाया गया था, जो कि प्रथम विश्व युद्ध का कारण बना। आखिरी है गुप्त संधियों का प्रचलन। यूरोप में 19वीं शताब्दी के दौरान शक्ति संतुलन स्थापित करने के लिए विभिन्न संधियां बनाई गई। देशों ने कुछ संधियां गुप्त रूप से भी बनाई, जो तीसरे देशों को पता नहीं चलना चलना चाहती थी। अब हम बात करेंगे प्रथम विश्व युद्ध में भारत की क्या स्थिति थी। भारत की स्थिति की बात की जाए तो उस वक्त भारत औपनिवेशिक शासन के अधीन था तथा जर्मनी ने पूरी कोशिश की थी कि भारत में ब्रिटेन के विरुद्ध आंदोलन शुरू किया जा सके। बहुत से लोगों ने विचार किया था कि यदि ब्रिटेन युद्ध में भाग लेता है तो भारत में के क्रांतिकारी को इसका अवसर का लाभ अवश्य उठाने को मिलेगा तथा भारत को अंग्रेज से मुक्त करेंगे। लेकिन इसके उल्टा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेताओं का मत था स्वतंत्रता प्राप्ति करने के लिए इस समय ब्रिटेन की मदद करनी चाहिए। हम ब्रिटेन की मदद करेंगे तो इससे ब्रिटेन खुश होकर हमें इनाम देगा तथा स्वतंत्रता कर देगा, स्वतंत्र नहीं तो स्वशासन तो दे ही देगा। ब्रिटेन ने भारत के नेताओं को अपने पक्ष में कर लिया तथा रियासतों के राजाओं का दिल खोलकर ब्रिटेन की आर्थिक और सैनिक सहायता की। कुल आठ लाख भारतीय सैनिकों ने इस युद्ध में लड़े, जिसमें कुल सैंतालीस हज़ार सात सौ छियालीस सैनिक मारे गए और पैंसठ हज़ार जख्मी हुए। इस युद्ध के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था को काफ़ी नुकसान हुआ और भारतीय नेताओं की सोच भी उल्टी पड़ी। ब्रिटेन की प्रथम विश्व युद्ध खत्म होने के बाद उन्होंने जलियांवाला बाग का कांड भी किया। अब हम प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम की बात करते हैं। इस विश्व युद्ध में कुल 90 लाख वर्दीधारी सैनिक मारे गए और लगभग दो करोड़ दस लाख लोग घायल हुए। अतः केंद्रीय राष्ट्रों का अंत हुआ और मित्र राष्ट्र की विजय हुई। अतः प्रथम विश्व युद्ध के बाद एक अंतर्राष्ट्रीय शांति कायम करने वाली संस्था का भी निर्माण किया गया, जो लीग ऑफ नेशंस के नाम से प्रसिद्ध हुई। इसमें काफ़ी जान माल की हानि हुई तथा भविष्य में ऐसी स्थिति कभी उत्पन्न ना हो, सभी देशों ने कामना करी। तो गाइस, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, लाइक कमेंट सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you.